सबी को नमस्ते आज मैं आपको गणित के most important question जो वार्षिक परिक्षा के हिसाब से important है नमूना आप प्रश्ण पत्र रसोल करवा रहा हूं गणित का जो 80 marks का है जिसमें से आपके option पहला question है कि निम्न लिखित में से धनात्मक परिमेशंख्या हैं देखो धनात्मक परिमेशं minus cancel बचा 7 बटा 8 तो हमारा answer हो जाएगा option C minus 7 बटा माइनस 8 बहुपद 6 minus x square minus 8 x की गात है इसमें अधिकतम गातां पूछ रहा तो अधिकतम गातां क्या x की गात 2 तो हमारा option C right हो जाएगा तो यदि 2x plus y बराबर 6 हो तो इसको संतुस्ट करने वाला यूगमा है देखो संतुस्ट करने हैं 2x plus y बराबर 6 अगर मैं x की जगे अगर मैं 0 रखता हूँ sorry x की जगे 2 रखा और plus y बराबर 6 तो 4 plus y बराबर 6 चार को पक्षांतन कर देंगे 6 minus 4 तो y बरोबर आगिया 2 अरतात x का भी क्या है 2 और y का भी 2 तो option C में हमारा right है next के रहा है हमारे के यदि किसी त्रिबुज में 2 कौन 90 डिगरी तता 70 डिगरी 30 डिगरी माप के हों तो 3 कौन ग्याद कीजिए त्रिबुज के तीनी कौनों का योग 180 होता है 90 और 30 ये हो गया 120 अब हमें 180 में से 120 गटा देते हैं तो ये 0 6 यनि कि ये आजाएगा हमारा 60 डिगरी अंसर चत्र बुज जिसकी चारो बुजाएं और कौन परस पर समान हो तो वह किलाता है जैसे देखो यह मैंने एक चत्र बुज बनाया इसमें क्या होता है कि चारी बुजाएं बरोबर होती है ये बुजा ये बुजा ये बुजा और ये बुजा तो जिसमें चारी बुजाएं ब पूरा कोन तो बना हुआ कितने होता है तो 360 डिगरी होता है 360 का मतलब 4 समकोन के बराबर होता है किसी गन का आयतन 125 गन मीटर है तो गन की भुजा ग्याद कीजिए तो गन का आयतन दे रहा है गन का आयतन गन का आयतन हमें दे रहा है गन का आयतन गन का आयतन है 125 गन का आयतन का सुत्र होता है पुजा क्यूब बराबर 125 तो क्यूब भटेगा और रूड लग जाएगा तो पुजा बराबर रूड 125 तीन अधात हमें 125 के गुनंदखन करने 5 का 5 दूनी 10 पांचो बंजे 25 और 5 एकम 5 तो तीन-तीन के जोड़े बनते हैं तो इसमें से 5 इंटू 5 इंटू 5 इसमें से 1 पांच लेंगे तो गन की बुजा हो जाएगी 5 सेंटी मीटर तो हमारा इसमें अंसर हो जोरी 5 मीटर हमारा अंसर सी हो जाएगा फिर नेक्स्ट के रहा है कि संभाहूत रिभूज की एक बुजा ए मिटर है तो इसका परिमाब ग्याद कीजिए देखो संभाहूत रिभूज आटवा क्यूश्चन है कि संभाहूत रिभूज का परिमाब संबावत रिभूजगा परिमाप ग्याद करने का सुद्र होता है तीन इन्टू बूज़ा अब इसमें तीन इन्टू बूज़ा को मान लिया हमने A तो तीन इन्टू A बराबर तीन A हमारे आंसर हो जाएगे ओप्शन A हमारा राइट हो जाएगा फिर नेक्स्ट लेते हैं नुवा सवाल है कि यदि पांच, साथ, नो, दस, एक्स का माद्य नो हो तो एक्स का मान गयाद कीजिए माद्य गयाद करने का सुद्र होता है प्रेक्शनों का योग बटा प्रेक्शनों की सिंख्या तो 5 प्लस 7 प्लस 9 प्लस 10 प्लस X बटा एक, दो, तीन, चार, पांच संक्या 5 और इसका जो माद्य दे रहेका माद्य कितना दे रहेका है जोड लो इनको 10 और 9, 19, 19, 19 और 7, 26, 26 और 5, 31 31 प्लस X बटा 5 बराबर 9 बटा 1 क्रोज गुना 31 प्लस X बराबर 45 तो X बराबर 45 माइनस 31 तो X बराबर 4 और 14 तो हमारा आंसर हो जाएगा option A हमारा 14 आंसर नेक्स्ट पूझ रहा है इसमें कि यदि विचर का बंटन 4, 5, 6, 3, 2, 5, 1, 5 का हो तो विचर 5 की बारंबार था अर्था 5 किती बार इसमें आया है तो 1, 2, 3 तो हमारा option A right हो जाएगा नेक्स्ट है हमारा दूसरा प्रश्ण अब दूसरा प्रश्ण है कि समिकरन 3X माइनस 2Y प्लस 7 बराबर 0 मे X का मान 5 हो तो Y का मान ग्याद कीजिए समिकरन है 3X माइनस 2Y प्लस 7 इक्वल टू 0 और हमें इसमें X का मान अर्थात X की जिगें हमें 5 रखना है तो 3 इंटू 5 माइनस 2Y प्लस 7 बराबर 0 15 माइनस 2Y प्लस 7 बराबर 0 अब यह प्लस का और यह प्लस का तो 15 और 7 बाईस तो माइनस 2Y प्लस के 22 बराबर 0 यह प्लस की इदर जाएगी तो माइनस की माइनस के 2Y बराबर माइनस के 22 माइनस से माइनस के इंसल Y बरोबर 22 बटा 2 2 एकम 2 2 एकम 2 तो Y बरोबर हमारा अंसर आगया 11 इसका अथवावला सवाल है अत्वावला x-y बराबर 0 मैं x का मान 2 हो तो y का मान ग्याद कीजिए इसका अत्वा सवाल है कि x-y बराबर 0 में x बराबर 2 हो तो y का मान हमें ग्याद करना x की जिए के 2 रखना 2-y बराबर 0 y को आप इदर पक्षान नकर तो 2 बराबर y तो y बरोबर आगिया हमारा 2 अंसर नेक्स्ट है हमारा तीसरा सवाल दो पुरक दो पुरक कोणों कोण आपस में समान हो तो प्रतिक कोण का मान ग्याद कीजिए तीसरा प्रतिक पहले तो पुरक कोण किसे कहते हैं के पुरक कोण होता है के 90 डिगरी के 90 डिगरी के कोण को पुरक कोण कहते हैं 90 डिगरी के कोण हम पुरक कोण कहते हैं अब हमने इसको मान लिया एक 90 डिगरी का कोण है अब इसमें क्या कहा कि दो कौन हैं ये कौन हो और ये कौन हो दो कौन अपस में समान हो और ताथ ये भी X है और ये भी X है तो प्रते कौन का मान हमें ग्याद करना तो हम लिखेंगे X plus X बराबर 90 क्योंकि दोनों कोणों का योग होता है 90 पुरा कोण तो 2X बराबर 90 तो X बराबर 90 बटा दो 248 दो बंजे 45 तो X बराबर आ गया हमारा 45 डिगरी अंसर Next है हमारा इसका पुरा कोण की परिवाशा पुरा कौन की परिवाशा में ने बताई कि 90 डिक्री के कौन को हम पुरा कौन कहते हैं चोता सवाल है दी गई आकरती में X का मान गयाद कीजिए अर्थाद ये आकरती दे रिकी है हमें और हमें इसमें पूचा है कि X का मान गयाद कीजिए ये 50 है ये 80 डिग्री है और ये X है हम जानते हैं कि सभी कोनों का योग एक रेखी कोन होता है रेखी कोन का योग 180 डिग्री होता है तो X प्लस 80 प्लस 50 बराबर 180 डिग्री और कोन कोन सा है रेखी कोन ये हो गया रेखी कोन जोड़ लो 8 x प्लस 8.5 तेरा 130 डिगरी प्लस बराबर 180 डिगरी 130 को पक्षांदन कर दो तो x बराबर 180 माइनस 130 तो x बराबर आगया हमारा 50 डिगरी आंसर Next सवाल है हमारा इसी का अत्वा है कि यदि कौन c, यदि कौन b बराबर 60 डिगरी कौन c बराबर 40 डिगरी हो तो कौन a का मान गयात कीजिये इसका अत्वा है चोते सवाल का अत्वा अत्वा वाला सवाल है यह हमारा चित्र है और इस में आपको मान दे रखा है a, b और c A का मान, सोरी B का मान तो है 60 डिगरी C का मान है 40 और A का मान गयाद करना कौन A प्लस कौन B प्लस कौन C बराबर 180 डिगरी होता है ठीक हमें कौन A का मान गयाद करना है प्लस कौन B का मान है 60 और कौन C का मान है 40 बराबर 180 डिगरी कोण A प्लस 60 और 400 डिगरी बराबर 180 डिगरी कोण A बराबर 180 माइनस 100 तो कोण A बराबर आगया हमारे पास में 80 डिगरी आंसर नेक्स्ट है हमारा पांचवा सवाल एक सम बहु बुज में बुजाओं की संख्या 12 हो तो प्रतिय कोण का मान ग्याद कीजिए देखो हमें प्रतिय कोण का ग्याद करने के लिए पहले पता करना पड़ेगा कि बुजाएं जिसमें 12 होगी तो उसके सभी कोणों का मान कितना होगा वो निकालने के लिए हमें सुत्र पता होना जाए N माइनस 2 इंटू 180 N की जिगे हम रखेंगे 12 12 माइनस 2 इंटू 180 10 इंटू 180 बराबर ये हो गया 1800 अर्थात हो 1800 डिगरी का कोण होगा अब हमें क्या करना है कि इसमें भुजाएं का मान दे रखा है 12 तो हमें उसमें क्या जाद करना प्रतियक कोण की माप प्रतियक कोण की माप 1800 बटा बारा काड़ दो 6 की टेबल से 6 दूनी बारा 6 ती अठारा और 2 की टेबल से 2 एकम दो 2 बंजे 10 जीरो यनि प्रतियक कोण की माप हो जाए कि हमारे 150 डिगरी अंसर अब पुछा है नेक्स्ट हमारे पास में कि एक त्रिबुज एक त्रिबुज है एक त्रिबुज का आधार 20 सेंटीमीटर है और उचाई 6 सेंटीमीटर हो तो त्रिबुज का क्षेत्रपल ग्याद कीजे 6 सवाल देखो आधार दे रहे का है हमें त्रिबुज का आधार 20 सेंटीमीटर और उंचाई दे रहे की हमें 6 cm तो त्रिबुजगाक शेतरपल ग्याद करने का सुद्र है त्रिबुजगाक शेतरपल बराबर 1 बटा 2 इंटू आधार इंटू उंचाई यह हमारा सुद्र है तो 1 बटा 2 आधार है हमारा 20 और उंचाई है 6, काट दो इसको 2 तिया 6, 20 तिया 60 60 cm2 हमारा इसके आंसर हो जाएंगे साथवा सवाल है कि गन का संपूर्ण प्रश्ची शेतरपल 150 वर्ग मिटर है तो इसकी बुज़ाय की लंबाई ग्याद कीजिए तो गन का संपूर्ण प्रश्ची शेतरपल प्रश्ची शेतरपल दे रखा है 150 मिटर स्क्वाय गन का संपूर्ण प्रश्ची शेतरपल 6 इंटू बुज़ा स्क्वायर ये सुतर होता है बराबर 150 तो बुज़ा स्क्वायर बराबर 150 वटा 6 कार दो तीन की टेबल से तीन दूनी 6 तीनों पंचे पंदरा और दो की टेबल से दो दूनी 4 दो पंचे 10 तो बुज़ा स्क्वायर बराबर 25 अटेगा और रूट लगेगा तो बुज़ा बराबर रूट 25 तो बुज़ा आजाए की हमारे पास में पांच सिंटी मीटर ये हमारे आंसर हो जाएंगे क्यूश्चिन नमबर साथ के अब हम लेते हैं क्यूश्चिन नमबर आठ क्यूश्चिन नमबर आठ में है कि बंटन 1, 12, 6 10, 4, 8 4, 1 का माध्य ग्याद कीजिए तो सर परतम इसको हम क्या करेंगे संक्याओं को आरोही क्रम में लिखेंगे आरोही क्रम का मतलब यह होता है चोटी संक्या पहले सबसे बड़ी संक्या बाद में तो इसमें सबसे चोटी संक्या है एक है एक अकर दो बार है तो दो बार लिखेंगे फिर इस से बड़ी है 4 2 बार है फिर आगए 6 फिर 8 फिर है 10 और फिर है 12 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 संख्या और इसका हमें निकालना है माद्यक तो माद्यक 8 संख्या है तो हमें इसका सुद्र लगेगा N upon 2 तो आठ बटा दो बराबर दो चोक आठ यनि कि यह आया हमारे पास में चार तो चोती संख्या प्लेस पांचवी संख्या बटा दो अरतात इसमें चोती संख्या एक, दो, तीन, चार चोती दो होगी चार प्लेस पांचवी होगी छे बटा दो बराबर दस बटा दो बराबर पांच तो हमारा जो माध्यक का जो आंसर होगा माध्यक माध्यक बराबर पांच हमारे आंसर हो जाएंगे नुवा सवाल है कि 0.01 परिमे संख्या में बदली देखो इसको हमें परिमे संख्या में बदलना तो बटा, पोइंट डटाया, पोइंट की बाद में दो संख्या है तो दो 0, तो इसे हम लिख सकते हैं एक बटा 100, एक बटा 100 ये हमारी क्या है, परी में संख्या है, next question है हमारा, next है नवा question, sorry, नवा हो गया, दसवा question है, दस्वा है गनाब के आयतन का सुद्र लिखी है तो गनाब का आयतन बराबर लंबाई इंटू चोडाई इंटू उचाई ये हमारा सुत्र होता है फिर आजाता है ग्यारवा सवाल कि वह कोन जो दो समकोन से बड़ा तदा चार समकोन से छोटा हो अर्दावत मतलब क्या कह रहा है 180 डिगरी से बड़ा और 360 डिगरी से छोटे कोन को हम रिजू कोन कहते है उसे हम रिजू कोन कहते है ये हमारा आंसर होगा नेक्स्ट है हमारा बारवा सवाल बारवा है गुनंदगंड कीजिए सवाल है 3X स्क्वाइर प्लस 7X प्लस 2 ऐसी कौन सी संख्या जो गुणा करे तो 6 आ जाए जोड़े तो 7 हो जाए तो वो संख्या हो जाएगी 1 और 6 3X स्क्वाइर प्लस 1X प्लस 6X प्लस 2 इसमें और इसमें common इसमें X common हो गया तो 3X प्लस 1 बचा प्लस 6 और 2 में 2 common हो गया 3X और 2 में 2 से डिवाइड किया तो 1 इन दोनों में से एक लिखेंगे 2X प्लस 1 और दूसरा हो जाएगा X प्लस 2 ये हमारे आंसर हो जाएगे इसी का दूसरा सवाल है 4X स्क्वाइर माइनस X माइनस 3 के गुनंदकर्ण करने इसी कौन से संक्या जो गुना करे तो 12 आ जाएगे और गटा है तो 1X हो जाएगे 3 और 4 या 4 और 3 तो हम देखो यहां माइनस है तो बड़ी संक्या के माइनस लग जाएगा तो 4X स्क्वाइर प्लस का 3X माइनस का 4X और माइनस का 3 इसमें और इसमें common लेंगें 4X square और 3X में X common है तो इधर बचा 4X X बाहर आगिया तो इधर बचा 3 minus 4 और 3 में 1 common है तो 4X minus minus plus 3 इन दोनों को स्टक में से 1 लिकेंगे 4X plus 3 और X minus 1 ये हमारे answer होंगे Next है हमारा तेरवा सवाल तेरवा है कि 3X plus Y बराबर ये 8 कर लो बराबर 8 को अलेकित कीजिए अर्दात हमें 3X plus Y बराबर 8 का हमें ग्राफ बनाना है तो इसके मान निकाल लेंगे कम से कम 3 मान निकाल लेंगे तो 3X plus Y बराबर 8 3X को पक्षान दन कर दो तो 8 माइनस 3X ये समिकन बनागी अब हमें X बराबर 0 रखा X की जिगे तो Y बरोबर 8 माइनस 3 इंटू 0 Y बरोबर 8 माइनस 0 तो Y बरोबर आगया 8 हम एक बोक्स बना लेते हैं और इसमें इस का मान रख देते हैं X Y तो X की जिगे तो 0 रखा और Y का आया 8 ऐसे हम इसमें X बराबर 1 रख लेते हैं तो Y बरोबर 8 माइनस 3 इंटू 1 Y बरोबर 8 माइनस 3 तो Y बरोबर आगया 5 तो X बराबर तो 1 रखा और Y का मान आया 5 ऐसे हम X बराबर 2 रख लेते हैं इसमें तो Y बरोबर 8 माइनस 3 इंटू दो वाई वरोबर आठ माइनस छे तो वाई वरोबर आगया दो तो X का भी दो और Y का भी दो अब हम इसका ग्राप बना लेते हैं इसी पेज़ बे सभी प्लैस की संख्या है इसलिए हम इस टाइब का ग्राप बना लेते हैं इसमें यह X, यह Y और यह 0 अब X की हाई यह संख्या है हमारे पास में 2 तो 1 और 2 और Y की हाई यह संख्या है 8 तो 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4 पहला विंदू है X का 0, Y कार्ट X का 0, Y कार्ट फर्स्ट पॉइंट है फिर X का 1, Y का 5, X का 1, Y का 5 फिर नेक्स्ट है X का 2, Y का 2, X का 2 और Y का 2 और हमें इसको एक स्केल की साहते से इसको मिला देंगे एक स्टेट लाइन बनेगी इस प्रकार हम ग्राफ की रचना कर देंगे अब इसका में पेमाना लिखना है तो पेमाना इस वाली लाइन पे लिया हमने O X अक्षपर O X अक्षपर अर्थाथ एक एक अंतर लिया हमने तो एक सेंटीमिटर बराबर एक बड़ा खाना और इधर हंतर लिया हमने एक एक एच O Y अक्षपर O Y अक्षपर बराबर इधर भी हमने एक सेंटीमिटर बराबर एक बड़ा खाना ये लिया हमने इस प्रकार से हम ग्राफ की रचना कर सकते हैं कि नेक्स सवाल है हमारा कि ए बी रेकाखंड ए बी चोद्वा सवाल है कि सम्धी बाजी तता दोनों रेकाओं को माप कर लिए चोद्वा सवाल है कि हमें क्या करना है रेकाखंड ए बी 10 सेंटीमिटर कीजिए इसे सम्धी बाजन कीजिए अर्दात हमने क्या किया एक रेकाखंड एक??? यह मानली हमने ए भी इसका नाम दे दिया और इसे हमें दस सेंटीमिटर की रेखंड दी अब हमें परकार की सायधा से यहाँ परकार रखना और आदे से ज़्यादा परकार खोलना एक चाप उपर और एक चाप नीचे, वापिस यहां रखा, एक चाप इधर और एक चाप इधर, जहां से ये दोनों चाप जो कटे हैं, वो हमारा बिंदू होगा, अब इसको इन यहां पे नाम दे दोसी, अर्दात ये लम समदी बाजग होगा, तो ये रेखा और ये रेखा बरोबर होगी ये पांस सेंटीमिटर की होगी ये इसका अथवा वाला भी ऐसा कैसे ही है अथवा वाला सवाल अथवा वाला के रहा है छे सेंटीमिटर छे सेंटीमिटर की रेका कीची इसके बाही बिंदू पी से इस पर लंब समदी बाज़त कीजिए देखो मैंने क्या किया एक छे सेंटीमिटर रेका कीची ए और बी नाम दी दिया और इसका लंब अर्दक किया लंब अर्दक का मतलब एक चाप इदर और एक चाप इदर वाप नेक्स्ट है इसका पंदरवा सवाल परकार वो पट्री की साहथा से 45 डिग्री और 55 डिग्री का कौन बनाई है तो देखो हमें परकार वो पट्री की साहथा से तो हमें एक लाइन खीजनी है और 45 का कौन बनाने के लिए सब्सक्राइब हम 90 डिग्री के कौन की रचना करेंगे यह चाप कीचा परकार से 60, 120 फिर यहां पे रखा एक चाप यहां पे और यहां से ही और इसको हम इससे मिला देंगे अब यहां पे रखेंगे एक चाप इदर और यहां से रखेंगे यह चाप जहां ये चाप कटेगा उसको हम मिला देंगे और इसको हम 45 डिगरी का कौन रख देंगे अब हमें बनाना है पिछोतर डिगरी का तो पिछोतर डिगरी का कौन बनाने के लिए हमें 90 डिगरी का तो बनाना पड़ेगा तो परकार की साहए था, हमें ने चाप कीचा, 60, 120, फिर यहां परकार रखा, यह, और फिर यहां पर रखा, तो यह हो गया हमारा 90 डिक्री का कौन, अब हमें बनाना है पिचोतर, तो पिचोतर 60 और 90 के बीच में होता है, तो यहां पर परकार रखेंगे, यह चाप काटेंगे, यहां पे रखेंगे यह चाप काटेंगे और इस चाप को हम इससे मिला देंगे तो यह जो हम कौन की रचना करेंगे यह हमारा 55 डिगरी का होगा नेक्स्ट आ रहा हमारे बास में सोलवा सवाल सोलवा है कि त्रिबूच A B C की रचना कीजिए जिसमें A बराबर हमने मान लिया इसको 7 सेंटीमिटर और B बराबर 5 सेंटीमिटर हो कौन C 60 डिगरी हो तो देखो हमने पहले क्या किया एक लाइन हमने B C अरता हमने B यह 5 सेंटीमिटर की लाइन कीज ली और इसका नाम दे दिया हमने B और C C पे हमें 60 degree का कौन तो ये चाप खीचा ये 60 और इसको हमने उपर तक जाने दिया अब इसमें 7 cm का हमने चाप लिया और 7 cm का चाप लिया क्योंकि A इदेर आएगा 7 cm का चाप खीचा ये गठा तो इसको यहाँ पर हमने बिन्दू A एंकित किया और इसको हमने B से मिला देंगे तो ये हमारा साथ सेंटीमीटर की रचना हो जाएगी इसी का अथवा वाला सवाल है कि त्रिबुच त्रिबुच ABC की रचना कीजी जिसमें कौन A 90 डिगरी AC 4.5 तो हमने क्या किया कि सर परता हमने एक ये एक लाइन कीची मालिया हमने ये BC BC अगर खीचते हैं चलो AC AC हमने कीची इसको AC 5.4 सेंटीमीटर की लाइन कीची कोण A पर हमें 90 डिगरी बनाया 60 120 और ये 90 ये 90 डिगरी का कोण बना दिया AC अब AC इधर AC बराबर चलो अब हमें BC BC खीचनी अरताथ यहां से हमें 10 सेंटीमीटर का चाप लेंगे और जहां पर ये कटेगा उस बिंदू को हम इससे मिला देंगे तो ये इस प्रकार से 10 सेंटीमीटर की लाइन हो जाएगी और ये भी हो जाएगा फिर सत्रवा सवाल है कि एक समानतर चत्रवुज ABCD की रचना कीजिए जिसमें AB बराबर 4.5 सेंटीमीटर BC बराबर समानतर चत्रवुज हमें बनाना है तो समानतर चत्रवुज का हम कच्चा चितर बनाते हैं पहले ये मैंने एक कच्चा चितर बनाया और इसका नाम मैंने A, B, C और D दे दिया अब इसमें पूछ रहा A, B वराबर 4.7 cm फिर कहा है इसने B, C 3.5 cm और फिर A, C ये विकन कीचा इसने 7 cm तो इस प्रकार से हम एक चित्र बनाएंगे तो सर परता हमने 4.7 4.7 cm की लाइन कीची और इसका नाम हमने A, B दे दिया परकार की साहता से परकार और पटरी की साहता से अब B पे हमने क्या किया 3.5 cm का इससे पहले हमने क्या क्या 7 cm का चाप लिया क्योंकि ऐसी कीचा मान लिए 7 cm का चाप यहां पे कटा अब यहां से B से 3.5 cm का चाप लिया परकार से परकार और पट्री से तो मान लिया यहां पर कटा तो इस वाले बिंदू को हमने इस से मिला दिया और इस वाले बिंदू को हमने इस से मिला दिया और यहां पर बिंदू C अंकीत कर दिया अब 4.7 cm है तो इदर भी 4.7 cm आएगा परकार वाइसकेल की साहताज हमने परकार यहां पर रखा और चार पॉंट साथ सेंटीमिटर का हमने यह चाप खींचा यहां से बिंदू सी से अब यह तीन पॉंट पांच है तो यह भी तीन पॉंट पांच होगी तो 3.5 cm का हमने चाप केंचा ये कटा इस वाले बिंदू को हमने इससे मिला दिया और इस बिंदू को हमने इससे मिला दिया और यहां बिंदू डी अंकित कर दिया तो ये भी 4.5 cm ये भी 7 cm की हो जाएगी और ये 3.5 cm ये भी 3.5 cm की हो जाएगी नेक्स्ट है हमारा अठारवा सवाल की त्रिबुच बूझाएं जिसमें 15 cm, 25 cm, 30 cm त्रिबुच का शेतरपल ग्याद कीजिए अठारवा सवाल यह हमारा हिरोन वाली प्रशनावली से है इसमें देखो A बराबर हमने 15 cm माना B बराबर 25 cm और C बराबर 30 cm त्रिपुज का आर्द परिमाप का S बराबर A प्लस B प्लस C बटा दो 15 प्लस 25 प्लस 30 बटा दो 15 और 25 चालीस चालीस और 37 सित्तर बटा दो बराबर 2 तिया छे 2 बंजे 10 यानि 35 डिगरी 35 है हिरोन वाला सुत्र S कोस्टक S माइनस A S माइनस B S माइनस C Rood S का माइन है हमारे पास में 35 तो 35 35 माइनस 15 35 माइनस 25 और 35 माइनस 30 Rood 35 इंटू 35 में से 15 गए 0, 20 बचे इधर बचे 10 और इधर बचे हमारे 5 अब हम इसके टुकड़े कर देदे हैं 37 पंजे 35 के 37 पंजे 35 इसका हो जाएंगे 5 और इसका हो जाएंगे 5 इंटू 2 दस और इंटू 5 अब हमें इसके टुकड़े करने हैं ठीक हैं तो इसके हो जाएंगे 7 इंटू 5 इंटू 5 इंटू 4 के हो जाएंगे 2 इंटू 2 इंटू 5 इंटू 2 अब 2 दो के जोड़े बन रहे हैं ये जोड़ा ये जोड़ा और ये 5 का जोड़ा इसमें से एक 2 का जोड़ा नहीं है तो इसमें से तो एक पांच लिया इसमें से दो और इंटू पांच अब रूड में बचाज साथ इंटू दो तो पचीस पचीस दूनी पचास रूड साथ दूनी चौधा सेंटीमीटर स्क्वाइर हमारा आंसर हो जाएंगे नेक्स्ट है हमारा 19 सवाल एक घनाप की माप 15 सेंटीमीटर 12 सेंटीमीटर और 6 सेंटीमीटर है इस इस घनाप को पिगला कर 6 सेंटीमीटर भुझाओ वाले कितने गन बनाये जा सकती है तो हमें पूछा क्या एक तो गनाब की लंबाई चोड़ाई उच्छाई देरी की तो गनाब की लंबाई चोड़ाई और उच्छाई लंबाई तो देरी की है 15 सेंटी मिटर चोड़ाई देरी की 12 सेंटी मिटर और उच्छाई देरी की 6 सेंटी मिटर और गन की भुजा देरी क इमारे पास में 3 cm अब क्या है que इसे पिगला कर ठीक है इसे पिगला कर 3 cm वाले कितने गन बनाए जा सकते हैं तो हमें पूचा है गनो की संख्या गनो की संख्या बराबर गनाब का आयतन बटा गन का आयतन गनाब का आयतन लंबाई इंटू चोड़ाई इंटू उचाई बटा घन का आधन बुजा क्योग इसको हम गनाप का आधन पंदरा इंटू बारा इंटू छे बटा तीन तीन दुनी छे पंदरा को बारा से गुणा किया 180 180 को दो से गुणा करेंगे 360 तो 360 नए गन बनाये जा सकते हैं, नए गनों की संख्या, यह हमारा आंसर हो जाएगा, नेक्स्ट है, कुन्नी स्वा हो गया, बीस्वा स्वाल है मारा, एक बटा दो रूट तीन के हरका परी में करन कीजिए, अर्दात हमें इस सवाल में हरका परी में करन करना है, बीस्वा सवाल, तो एक बटा दो प्लस रूट तीन हरका परी में करन करें, sign change हो जाएगा answer में 2 minus root 3 2 minus root 3 1 को root 2 minus root 3 से गुना करें तो 2 minus root 3 2 को 2 से गुना किया 4 plus minus minus root 3 को root 3 से गुना किया 3 2 minus root 3 बटा 1 यह हमारे answer हो जाएगे इसी का अथवा है 20 वे का अथवा है कि इसमें दे रेका 3 बटा 5 की गात X यह into ए और into 5 बटा 3 की गात 2X बराबर दे रेके 125 बटा 27 अब देखो यह पहले तो इसको इसे लिखो 3 बटा 5 की गात X into 5 बटा 3 की गात 2X बराबर 125 का गनमूल कितना होता है 5 और 27 का होता है 3 अरता है इसकी गात हो गए 3 5 की गात 3 और 3 की गात 3 अब हमें इस कंडिशन में इसको इची है तो हम इसको उल्टा करें तो 5 बटा 3 की गात माइनस X into 5 बटा 3 की गात 2X बराबर 5 बटा 3 की गात 3 अब ये आदार समान है तो गातां के जुड़ जाती है तो इससे ये कैंसल हो गया क्या बली हम कैंसल अभी कैंसल नहीं करते है ये इससे इससे इसमें हो गया 5 बटा 3 की गात माइनस X प्लस 2X बराबर 5 बटा 3 5 बटा 3 की गात 3 5 बटा 3 से 5 बटा 3 कैंसल इदर कर रहे है बचा माइनस X प्लस 2X बराबर 3 दो एक्स में से एक एक्स गया तो एक्स बराबर तीन ये हमारे अंसर हो जाएंगे नेक्स्ट है हमारा इसका 21 स्वाल घनों का विस्तार कीजिए 21 21 ये घनों का विस्तार 3A माइनस 2B का होल क्यूब पहला तो A पे तो ये है और B पे है एक माइनस 2X का क्यूब इसको हम X माइनस Y का होल क्यूब वाले सुद्र से सोल करेंगी X माइनस Y का होल क्यूब बराबर X क्यूब माइनस Y क्यूब माइनस 3XY कोस्टक X माइनस Y X की जगे तो 3A रखेंगे और Y की जगे 2B रखेंगे 3A का whole cube minus 2B का whole cube minus 3 into X की संक्या है 3A into Y की संक्या है 2B और कोस्टक 3A minus 2B 3 का cube 3 का cube का मतलब 3 into 3 into 3 27 27A cube minus 2 का cube 2 into 2 into 2 8B cube इसको 3 दिया 9 9 दूनी 18 18AB कोस्टक 3A minus 2B 27A cube minus 8B cube minus 18 को 36 तीन से गुना करें 18 दिया चोपन और A को A से गुना किया तो A square और B minus minus plus 18 दूना 36 A और B square ये हमारे आंसर हो जाएं इसी का सेकंड सवाल है एक माइनस 2X का whole cube इसमें भी एक ये सर्चमी का है तो X minus Y का whole cube X cube minus Y cube minus 3xy कोस्टक X minus Y X की जिगे एक रखना और Y की जिगे 2X रखना तो एक का cube minus 2X का cube minus 3 into 1 into 2X और एक माइनस 2X एक माइनस 2 का cube 8 X cube minus 6X और एक माइनस 2X एक माइनस 8X cube माइनस 6 को 1 से गुना गरेंगे 6X minus minus प्लेस छे दूनी 12X स्क्वाइर ये हमारे आंसर हो जाएंगे नेक्स्ट है हमारा निम्न समीकरण को विलोपन विदी या प्रतिस्तापन विदी से सोल कीजिए समीकरण है 22 स्वाल है 2X प्लस 3Y बराबर 9 समीकरण नमबर 1st 3X प्लस 4Y बराबर 5 समीकरण नमबर 2nd हमें X का मान बरोबर करना है तो इस समीकरण को तो गुना करेंगे हम 3 से और इस समीकरण को गुना करेंगे हम 2 से तो ये हो जाएंगे 6X प्लस 9Y बराअबर नो तिया 27 6X प्लस 4धोनी 8Y बराअबर 5धोनी 10 अब फंस सम्मेकरण के नीचे second सम्मेकरण दख देते हैं 6X प्लस 8Y बराअबर 10 साइन चेंज प्लस ये तो माइनस प्लस ये तो माइनस ये तो कट ग 23 9Y में से 8Y गयँ तो 1Y बचा बराबर 27 में से 10 गया तो 17 बचा तो y वरोबर आगया हमारा 17 अब y के मान को समीकरण नमबर एक में रखने पर y के मान को समीकरण एक में रखने पर समीकरण नमबर एक है कि 2x प्लस 3y बराबर 9 2x प्लस 3y बराबर 9 और हमें y के जगे रखना है 17 तो 2x प्लस 3 इंटू 17 बराबर 9 2x बराबर 17 तिया 51 बराबर 9 प्लस के इदर जाएंगे तो माइनस के तो 2x बराबर 9 माइनस 17 तिया 51 और 2x बराबर 9 घटा दो इसमें से 9 से 10 ग्यारा 2 बचे और 4 40 बचे वो भी किसके माइनस के x बराबर इंटू में तो बटे में जाएगा माइनस 42 बटा 2 काड़ दो 2 दूनी 4 दो एकम दो तो x बराबर आगया माइनस के 21 तो हमारा x बराबर माइनस 21 और y बरोबर 17 यह हमारे अंसर हो जाएंगे नेक्स्ट है इसका 2300 प्रश्ण 2390 बिंदों को अलेखित कीजे अर्थाद यह बिंदू दे रहे हैं हमारे बास में बिंदू दे रहे हैं 1, 2, माइनस 1, 3, माइनस 2, माइनस 5, 3, माइनस 2, 2, 0 और 3, 0 यह हमारे पॉइंट दे रहे हैं हमें इसमें पॉइंटों पे लगाने हैं तो इसमें यह संख्या देखनी है कहां तक है तो x की यह संख्या है 2 तक और y की यह संख्या है 5 तक x, x-y, y- 0 1, 2, 3, 4, 5 माइनस 1, माइनस 2, माइनस 3, माइनस 4 1, 2, 3, 4, और 5 माइनस 1, माइनस 2, माइनस 3, माइनस 4, और माइनस 5 अब देखो इसमें तो दोनों प्लस प्लस के आएंगे x के भी प्लस के, y के भी प्लस के इसमें दोनों माइनस माइनस के आएंगे x का भी माइनस का और y का भी माइनस का इसमें X का तो माइनस का Y का प्लस का और इस वाले कॉलम में X का तो प्लस का और Y का माइनस का आएगा इसको हम प्रतम चतर दांस, दिदी चतर दांस, तरती चतर दांस और चतर चतर दांस बोलते हैं अब X का 1 और Y का 2 ये पॉइंट आजाएगा हम इसको हम इससे मिला देंगे यहां लिख दिया 1 और 2 दूसरा है माइनस 1 और 3 इसमें आएगा माइनस 1 और 3 ये वाला पॉइंट और इसको हमने इससे मिला दिया और यहां लिख दिया माइनस एक और तीन माइनस दो और माइनस पांच माइनस माइनस का माइनस दो और माइनस पांच यहां पर आ जाएगा और इसको हमने मिला दिया माइनस दो और माइनस पांच नेक्स्ट है हमारा तीन और माइनस दो इसमें आएगा 2 और 0 X का तो 2 और Y का 0 X का 2 और Y का 0 जहांपे संक्या होगी वहांपे पोइंट लगेगा X का तो 0 और Y का 3 X का 0 और Y का 3 हमारे यह पोइंट यहांपे आ जाएगा X का 0 और Y का 3 इस प्रकार्ड से आपको भी इनी विंदों को अलेकित करने है Next हमारा सवाल है Tribute PQR की रचना कीजिए Tribute PQR की रचना कीजिए जिसमें QR बराबर 8 cm और कौन Q बराबर 120 डिगरी और R R बराबर 30 डिगरी है यह हमें इसकी रचना करनी है तो इसकी रचना करने के लिए हमें 24 सवाल है 24 है के QR तो हमने क्या किया पहले QR बराबर 8 cm की लाइन खीची और इस पे हमें 120 डिगरी का कौन बनाया तो 60 और 120 परकार की साहता से यह 120 डिगरी का कौन है अब क्या पूछ रहा है कौन R पर 30 डिगरी का कौन बनाना है ठीक है तो यहां पर बनायांगे हम यह चाप कटा यह 60 इसका अदा फिर यहां पे रखा यह चाप और यहां पे रखा यह और इसको हमने आगे तक बढ़ा दिया और यह जहां पर मिला वहीं पे इसको मिला देंगे तो इस प्रकार हमने इस त्रिभुज़ की रचना कर देंगे फिर है इसका पच्चीसवा स्वाल कक्षा दस के कक्षा दस के तीस चात्रों का भार किलोग्राम में निम्लिकित है आंकडों को सार्णी बनाईए तो इसकी में सार्णी बनाईए देखे नंबर क्या है सबसे चोटा चोटा अंक है तो इसका अंक चात्र और भार किलोग्राम तीस चात्रों का भार किलोग्राम में है तो देख लेते हम इसमें तेंटीस सबसे चोटी सिंख्या क्या है हमारा इसमें 33 तो 33 इसकी बारम बारता और फिर आ जाएगा इसका मिलान चिन ये कोलम बनाना 33 किती बार है एक दो तीन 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 बार तो इसकी तीन बारम बारता होगी एक दो तीन अब आता है हमारे पास में 34 34 देख लेते हैं एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ तो आठ बार है एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ ये हमारा हो गया फिर इसके बार में 34 के बार में क्या 35 है क्या इसमें 35 ले ले दें 35 35 है किती बार है देख लो 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 बार तो ये साथ 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 35 के बाद मैं आघा है 36 36 किती बार है 1, 2, 3, 3 बार 3, 1, 2, 3 फिर 37 सेंटीस देख लेते हैं एक दो तीन चार तो चार बार सेंटीस है एक, दो, तीन, चार सेंटीस के बाद मिलेते हैं हम अर्टीस अर्टीस है क्या इसमें अर्टीस एक, सुरी एक, दो तीन चार अर्टीस है हमारा चार बार, एक, दो, तीन, चार अब इसको गिन लेते हैं आठ, साथ, पंदरा सोला, सतर, अठारा, उनिस, भीजिए इस, बाइस, चोईश, पजी, चभीज, सत्ताइस, अठाइस और और कौन बचरा इसमें तीस होने चीए इसमें तो सेंतीस होगा ये हमारा पांच बार होगा ये इससे होगा, इसकी टोटल हमारी आजाएगी तीस, ये हमारा अंसर होएगा इसका पच्छिसवा अब हम लेते हैं इसमें च्छिसवा च्छिसवा सवाल च्छिसवा सवाल गिरा कि सिर्फे हमें इस सवाल की ऐसे नाइंत में इस टाइब का जो सवाल आएगा तो उसकी रेकिक समिकरण बनाने के लिए कहेगा पांच पुस्तकों साथ कलमों का कुल मूली सेवेंटी नाइं रूपे है तो इसे हम रेकिक समिकरण द्वारा बनाईए तो पुस्तक को तो हमने मान लिया एक्स और कलम को मान लिया हमने वाई तो पांच पुस्तक तो पांच एक्स प्लस साथ वाई बराबर सेवेंटी नाइन में करिता है यह हमें समिकरण बनानी है नेक्स है हमारा इसी का देखो 27 सवाल 27 की तरिवूज के तीनों कौन दो अनुपाद तीन अनुपाद चार के हो तो त्रिबुज के तीनों कौन ग्याद कीजिए इसका अनुपाद दे रहे का दो अनुपाद तीन अनुपाद चार त्रिबुज के तीनी कौनों का है हम जानता है कि त्रिबुज के तीनी कौनों का योग 180 होता है प्लस कौन C बराबर 180 डिगरी होता है हमें अनुपात दे रहे का तो पहले इसका हर कौन का माप निकालेंगे प्रति ये कौन की तिनों कौन ग्याद कीजिए तो 2X प्लस 3X प्लस 4X बराबर 180 जोलो 7, 8, 9 9X बराबर 180 X बराबर 180 बटा 9, 9, 2, 18 तो X बराबर 20 डिगरी है अब हमें निकालना है 2X 2X का मतलब क्या है कि कौन A कौन A का मान है तो 2 इंटू 20 बराबर 40 डिगरी कौन B कौन B का उनुपात है 3X है तो 3 इंटू 20 बराबर 60 डिगरी फिर कौन C बराबर 4X तो 4 इंटू 20, 20 चोक 80 इनको जोड़ेंगे हम तो 180 degree हो रहा है तो इस प्रकार से हमने 27 सवाल भी complete कर लिया नेक्स्ट है हमारा 28 सवाल कि एक वर्ग का क्षेत्रपल एक वर्ग एक वर्गाकार खेत की लंबाई 120 मिटर है इसका परिमाप और क्षेत्रपल ग्याद कीजिए देखो हम जानते हैं कि वर्ग की चारो भूजाएं बरोबर होती है तो इसने क्या है कहा? कि यह भी 120 मिटर है तो यह भी 120 मिटर होगी और यह भी 120 मिटर होगी इसका परिमाप और क्षेत्रपल पहले तो निकालेग तो 4 इंटू भुजा है 120, 12.48, 480 मिटर हमारे अंसर हो जाएंगे, नेक्स्ट है हमें वर्ग का शेतरफल निकालना है, वर्ग का शेतरफल, बराबर भुजा स्क्वाइर इसका सुत्र होता है, भुजा है हमारी पास में 120 का स्क्वाइर, तो 12 का स्क्वाइर 144 और 00 मिटर स्क्वाइर ये हमारे अंसर हो जाएंगे, इस प्रकार से मैंने आपको एक पूरा मोडल वेपर कम्प्लीट कराया है, आप इस चैनल को लाइक, शेर और सब्सक्राइब करें, थेंक्यू,